अब दर्शक है हरजीत जी ने हमें कॉल किया है हिमाचल प्रदेश से जी स्वागत है कार्क्रम में आपका प्रेश्न करें है मेरे ममी जी की उमर है बहतर साल जी उसकी डिस्की प्रोगलम है जी डिस्की आजी सर फीक है अब बटा खूब ममी का ख्यार लगा करिए ये काफी बुरी तकलीफ है और बहुत अच्छा हुआ जो आपने शेयर कर लिया ये ठीक हो सकती है दो तरीके हैं एक तो आप दवा खु बनी बनाई दवा का नाम है कैफसुल टी केर टी फॉर टाइगर कैफसुल टी केर सुबह शाम दे खाने के बाद दिन में दो बार नाच्टे के बाद और रात तो खाने के बाद बगए चर्बी के दूस से दे शुगर नहीं है तो जूस से दे गरीब आदमी है तो पानी से और एक रामेटेरिल बहुत मशूर है लेकिन खबरदार उसे देख कर लेना ये नकली भी बहुत मिलता है गौन सिया यानि काला गौन अदादा गिराम देंगे अपनी मम्मी को तो ये सो गिराम भी अगर आपने खरीद लिया तो अपने खतम होने से पहले ये बीमारी को खतम क कर देता है ऐसा इसका प्रवर्ति है एक और दर्शक है 36 गड़ से हमें कॉल किया है शत्रुगन लाल जी ने उनसे बातचीत करते हैं जी स्वागत है कायकरम में क्या सवाल करना चाहते हैं मैं अपने बेटे के बारे पूछना चाहता हूँ में मेरे बेटे का नाम रवी कुमार है 38 साल उमर है उसको क्या है कि ना किड़नी के प्राबलम है खुन भी शरीर में बढ़नी रहा है लीवर भी थोड़ा कंजोर है उसी के बारे में में ना पिलकुल हकीम साथ हाँ दीए एक दवा ऐसी है जो इन तीनों रोगों पर काम करती है और उसे कहते हैं नमक जैतून जैतून का नमक ये आदा गिराम या उससे कम एक गिलास पानी मिला कर दिन में कमसकम एक बार पिलाएं और ज़्यादा ज़्यादा दो बार पिला सकते हैं इससे उसके लीवर का ठीक होना गैस एसीडिटी कब्ज किड्नी का ठीक होना उसकी जो क्रेटिनाईन बर जाती है किड्नी की गंदगी जो बर जाती है जिसकी बज़े से हमें डायलेसिस कराना पड़ता है ये उसको कम कर है गंदगी को पेट ठीक रहता है भू खूब लगती है खून खूब बनता है और कब्स हो बावसीर हो इंफेक्शन हो ऐसे कई तरह के मर्ज को ठीक करना इसका काम है आप सो दो सो ग्राम खरीद दें आपके बच्चे को फायदा होना मुम्किन है जी दल्बीर जी इस वक्त हम अनलाइन पर मौझूद है राजस्थान से हमें कॉल किया है बहुत-बहुत स्वागत है कायक्रम में आपका सवाल कर सकते हैं आप चलिए लगता है इन से हमारा संपर्ग तूट गया है हकीम साब नसों के बारे में आपने बहुत विस्तार से जानकारी हम तक पहुँचाई है आप हमें ये बताईए कि अगर नसों को मजबूत करना है शुरूआत से ही तो वो कैसे की जा सकती है नसों के लिए भगवान ने हर चीज़ पैदा की है जानकारी होना बहुत जरूरी है और जानकारी मैं शेयर करता हूँ बार बार सबसे के नसों के लिए और इसकिन के लिए एक डाइट है जो लोग वेजीटेरियन है उनके लिए अखरोट जो रहीश है उनके लिए अखरोट जो गरीब है उनके लिए अलसी इन सब में फायदे एक है और जो मासाहरी है उनके लिए मचली जे इन तीनों में वो सब चीज़ेंगी है जो नसों को ताकत देती हैं जिनको जो चाहिए इस्तमाल कर सकते हैं बिलकुल इसका सेवन करना चाहिए और दलबीर जी एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ गए है फोन लाइन पर स्वागत है पूछी अपना प्रश्ण सरि नमस्कार जी आदा हो सर बजन बढ़ाने के खोट नुटसा हैं सब कितनी उमर के लोगों को बढ़ाना है 30 ठीक तीक एक बढ़ा अझ़ा नस्का जो बजन काफी तही ही से बढ़ाता है बालों के लिए बहुत अच्छा है चेहरे के लिए infection के लिए, चेहरे के महासों के लिए और भूख बढाने के लिए और देखिए एक नारियल पानी तो आजका सब जगा मिलने लगाए एक नारियल पानी ले रोजाना और एक गॉन आता है गॉन मौरिंगा सफेद सफेद वाला यह लेना गौन मौरिंगा सफैद ये 100-200 ग्राम खरीद ले और इसको आदा ग्राम इसको पौडर बना ले रो मेटरी लेना है आपको पिसा पिसाया नहीं और आदा ग्राम लेकर पौडर बनाकर आप एक नारियल पानी मिलाकर रोस पी लिया करिए आप देखेंगें कि आपको बहुत तेई से फाइदा मुम्किन है जहां वाके में तो उमीद करते हैं कि आपको भी अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा और लगातार अपने तमाम दरुश्कों तक ये जानकारे भी हम पहुंचाते रहते हैं कि हकीम सहाब आपके लिए रिसर्च करते रहते हैं आतिया हर्ब्स की अगर बात की जाये तो उसके फाउंडर है, प्रमोटर है, रिसर्चर है हकीम सहाब और उनकी लगातार ये कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा पिमारियों को लेकर रिसर्च की जाये और उसके बाद जो हल मिलता है वो आप तक पहुंचाया जाए एक और दर्शक है इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर नमस्कार जी नाम बताएं कहां से बोल रहे हैं आप मैं स्वागत है सवाल करें मेरे को हाइशाइट की पॉल लो में हाइशाइट भी गाए और वो आप हमेशा लिया करें आपकी सिहत के लिए भी आपके दिबाख के लिए भी और आपकी आँखों के लिए जिनकों भी ये परिशानी है तो उनको चाहिए के रोज़ाना एक गिलास गाजर का जूस पीएं और इसमें गॉन मौरिंगा सफेद सफेद गॉरिंगा का गॉन ही ले लाल ने रे ये नकली होता है गॉन गॉरिंगा सफेद अदा गिराम मिलाकर रोज पी लिया करें आपको बहुत फाइदा होने वाला है जिन लोगों को भी आँखों की कमजोरी दिमाग की कमजोरी या बालों की कमजोरी बालों का ग्रॉथ न होना यः जिर लोगों कोई कध कम रह जाता है चोटे कद के रह जाते हैं या हैल्थ नहीं बंती है उनके ले बहुत अच्छा नुस्का है आप इसे इस्तमाल कर सकते जिस्वागे में तो यही हम कोशिश करते हैं कि जितने भी आपके सवाल हैं उनके जवाब आप तक पहुंचाए जाएं और ये भी आपको बता दें कि हकीम साहब इतने ज़्यादा व्यस्त रहते हैं लेकिन उसके बावजूद आपके लिए समय निकालते हैं हिंदोस्तान के सबसे काम्याब और व्यस्ततम हकीमों में से एक है हकीम स पहब तो इसका फायदा आपको उठाना है आपको ज्यादा से ज्यादा हमें कॉल करनी है आपके कोई भी परिशानी है कोई भी ऐसी बिमारी है जिससे काफी ज्यादा परिशान आप हो चुके हैं तो क्या करना है घबराना नहीं है क्योंकि घबराहट में कई बार ये होता ह कि हम सही एलाज नहीं कर पाते हैं तो आपको हमें कॉल करना है और इस कड़ी में एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गया है उनकी परिशानी क्या है उनके साथ किस तरह की समस्य आ रही है आईए जान लेते हैं नमस्कार जी स्वागत है, सवाल करें, नाम क्या है आपका? बढ़ जाता है देखिए समय बहुत कम है मैं आपको एक दवा बता देता हूं गरेल नुसका नहीं बता पाऊंगे समय बहुत कम है कैपसूल पीकेर पीफोर पटना कैपसूल पीकेर उन्हें दिन में दो या तीन टाइम खाने के बाद देना चाहिए ताकि उनको पेट भी और उनकी किड्नी भी सलामत रह सके प्भी नहीं जैतून का तेल मैंने कभी नहीं बताया झाट रहा गएगा जेतुन के सिर्के के लिए आप हमारी help line number पर भी बात कर सकते हैं वो बता देगे कहा कहा मिलता है एक और दर्शक है हमारे साथ हलो नमस्कार जी नाम बताएं अलो नाम बताएं जी हकीम साहब हकीम साहब को फोन लगा है जी हकीम साहब आपको सुन रहे है नाम बताएं शंकर से जी क्या परिशानी है आपके साहब जी शंकर जी बताएं हकीम साहब ने एक नुच्चा बताया था सलोन जी का नमक मैंने स्टमाल किया है अच्छा पाइदा होना चुरूब आए कितने दिन से इस्वार कर रहे हैं उसके साथ सिलका भी ले सकता हूँ क्या ठीक है ठीक है मैंने समा महिनन लिया हूँ किस लिया था आपने वो पेट की परिशानी थी बहुत सारी तो मैं खुदी मंगा लिया आपके उदर से या पूछा था इदर तो अगर मिला नहीं है ठीक है ठीक है बहुत अच्छा किया आपने यह ले लिया यह फाइदा करता तेज होता काफी और आपका सवाल है कि आप सिर्का इसके साथ ले सकते हैं के नहीं हाँ सिर्का ले सकते हैं आप इसमें मिला कर भी ले सकते हैं सिर्का और जिस ज़रूत के लिए भी आप ले रहे हैं, आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, कोई लुकसान नहीं है अगर आप ये दोनों चीजें भी इस्तमाल करें जी, चले उमीद करते हैं कि आपको भी अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा, एक और दर्शक है, शेशी ने हमें कॉल किया है, शेशी जी स्वावत है काईकरम में, प्रश्न करें हैं जी है, नस्ते की इंगाल जी जी आदा शेशी जी, हम आपको सुन पा रहे हैं, प्रश्न करें हैं मेरे लग तजाब बोद बनता है, जी जी, और कहां से बोल रही हैं सहारनपूर से सहारनपूर से कॉल किया है, तेजाब बनता है जी, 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 मैं समझ गया आपका सवाल जी आदाब, मैं समझ गया आपका सवाल मैंने पूरी बात से लिए और ऑपरेशन के बाद ऐसा होता है कि ऐसा लगता जिसे आग सी लग रही है क्योंकि वो दवाओं की गर्मी हमें चाड़ जाती है और वो मुद्दतों तक परिशान करती है जिसके एवल्ज में हमारे बाड़ी में एक ऐसा ऐसीड बनता है जो उपर की तरफ आता है और इसको शांत होना बहुत जरूरी है क्योंकि ये ऐसीड सब कुछ जला देता है इसे तैजाब कहते हैं अच्छा देखिए मेथी तो आप जानती है मेथी के दाना आपके किचेन में भी होता होगा दरूर महिलाओं के पास ये सब चीज़े होती है 500 ग्राम मेथी का दाना और 100 ग्राम आपको लेना है कलोंजी का नमक कलोंजी का नमक या जैतून का नमक ये दो नमक ऐसे हैं जिनकी तासीर एक जिसी है जो भी मिल जाए आप वो लेकर इसमें मिक्स करें पौडर बना ले मेथी 500 ग्राम होने चाहिए 100 ग्राम नमक कलोंजी या नमक जैतून अब इसको आप एक चमच सुबा एक चमच शाम आधा आधा चमच भी ले सकते हैं और इसके खतम होते होते आपको का रोग मुक्त होना मुमकीन है जी इश्वर चंद साहु जी भी हमारे साथ जोड़ गए हैं रायपूर से उन्होंने हमें कॉल किया है इश्वर जी बताईए किस प्रकार की परिश्वानी है आपके साथ सुगर और विपी बड़ा गैस परस्थानी है एक बार फर से प्रश्म दोरा दीजे सुगर और बिपी का परस्थानी है जी ओमर कितनी है सर गैस एज बता दीजे अपनी आप 40 40 ठीक है तो देखें एक ऐसा भी राव मैटेरियल है जो सुगर बिपी और गैस तीनों पर एक साथ काम करता है और दवा लेते रहें लेकिन ये शुरू कर दें तीन चमच जैतुन का सिर्का रात को सोते समय पानी मिला कर लें तेज होता है बहुत और तीन चमच दिन में अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके ये तीन रोग कंट्रॉल होना मुम्किन है